बाजपापर गर्जी बहन मायवती कहा नफरत और द्वेश की राजनीती से होगा देश कमजोर साथ ही सलहादी सुधरने की जी हाँ दोस्तों मैं हूँ इंजिनर स्निहा और आप देख रहे हैं दर्थिंक अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर लीजे साथ ही बेल आइकन प्रेज कर लीजे हमारे वीडियो को लाइक करे कमेंट करके अपने प्रतिक्रिया दे और अपने दूसर रिष्टेदारों में शर्क करना ना भूले आपको बता दे कि बहुजन समाज पार्टी की राष्टिया द्यक्ष बहनकुमारी मायवती इन्होंने आज प्रेजवार्ता की और प्रेजवार्ता की माध्यम से भारति जन्ता पार्टी पर जम कर गर जी उन्होंने भारत्य जन्ता पार्टी को सलहा दी है कि जिस प्रकार आप नफरत और देश की राजनेती कर रहे हैं इससे होना जाना कुछ है नहीं लेकिन देश कमजोर होगा सर्वेंत्र के तहट लोगों की धार्मिक भावनाओं को भरकाया जा रहा है तो इससे अपना देश मजबूत नहीं बलकि कमजोरी होगा उन्होंने यहाँ भी कहा कि जिस प्रकार समाजवादी पार्टी और भारती जंता पार्टी की मिली भगत से उत्तर प्रदेश के अंदर जो सांप्रदाइक तका महोल तयार किया जा रहा है वह इसलिए तयार किया जा रहा है ताकि बढ़ती बेरोजगारी बढ़ती गरीबी को लेकर कोई सवाल ना करें प्रदेश का ये मानना है और कहना भी है कि देश में निरंतर बढ़ रही गरीबी बेरोजगारी वे आस्मान चूरही महंगाई आधी पर से जनता का ध्यान बातने के लिए बीजेपी वेन के सयोगी संक्ठनों दुआरा चुन-चुन कर वेखास कर यहां धार्मी कस्तलों को जो निशाना बनाया जा रहा है ये किसी से छिपा नहीं है आगे यहां भी कहा कि बेरोजगारी गरिबी और महंगाई संपुन देश के अंदर चरम सीमा पर है आस्मान चूरही है और ऐसे में तमाम भारते जनता पार्टी तमाम सरकारे केंद्र सरकारे और राजी की सरकारे इन बातों से लोगों को डाइवर्ट करके धरम जाती के जोर हो जाएगा साथ ही उन्होंने कहा कि ग्यान वेपी मतूरा अताज महलवा और अन्य धार्मिक स्थलों को लेकर जिस प्रकार से लोगों की धार्मिक भावनाव को भड़काया जा रहा है यहां भी आने वाले समय के लिए घातक है और इसलिए भारते जनता पार्टी को इ अभीम जय भारत बहुजन विचारधारा को घरघर तक पहुचाने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दवाना ना भूले